Subscribe कीजिए health tips in Hindi channel को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारे नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पर जिसका नाम है Health Tips In Hindi. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो से, जिसमें हम आपको बताएंगे कि सांस फूलने की बीमारी को कैसे दूर करें। कुछ लोगों को सांस फूलने की बीमारी होती है जिसे dyspenea कहते हैं। इस स्थिति में फेफड़ों में पर्याप्त मात्रा में हवा नहीं आ पाती है। दिल और फेफड़ों में किसी भी तरह की समस्या के कारण सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, जबकि कुछ लोगों को अचानक से सांस फूलने की दिक्कत होने लगती है। आप saans fulne ka ilaj आप घरेलू उपायों से भी कर सकते हैं, जो असरदार होने के साथ साथ उनका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। चलिए आपको बताते हैं सांस फूलने के घरेलू उपचार के बारे में। ओवरवेट होना या मोटापा, हवा में मौजूद किसी भी प्रदूषित हवा, ज़्यादा ठंड और कठिन व्यायाम के कारण भी सांस फूलने लगती है। इसके अलावा अस्थमा, अनीमिया, हृदय का सही तरह से काम न करना, कैंसर और टीबी की वजह से भी सांस फूलने लगती है। आइए दोस्तों जानते हैं सांस फूलने की बीमारी के घरेलू उपचार के बारे में। गर्दन और कंधे की मांसपेशियों का आप आराम दें। अब दो बार नाक से धीमा सांस लें और मुंह को बंद कर रखें। जिस तरह से मुंह से सीटी बजाते वक्त हमारे होंठ होते हैं वैसे रखें। इसके बाद धीरे से होंठों से सांस छोड़ें और चार तक गिनती करें। यदि आपके फेफड़ों में हवा फंस गई है तो वो इस उपाय से निकल जाएगी। यदि आप पेट से गहरी सांस लेते हैं तो भी सांस लेने में दिक्कत दूर हो सकती है। लेटकर अपने दोनों हाथों को पेट पर रखें। इसके बाद नाक से गहरी सांस लें और पेट को फुलाते हुए फेफड़ों में हवा भरें। कुछ सेकंड के लिए सांस को रोककर रखें। इसके बाद आप धीरे धीरे मुंह से सांस लेते रहें और फेफड़ों में भरी हवा को बाहर निकालें। इसे आप 10 मिनट तक दोहराते रहें। अदरक खाने और गर्म पानी में अदरक डालकर पीने से भी श्वसन मार्ग के संक्रमण के कारण हो रही सांस फूलने की दिक्कत को कम करने में मदद मिल सकती है। स्टडी में सामने आया है कि अदरक श्वसन मार्ग में संक्रमण पैदा करने वाले वायरस से लड़ने में असरकार है। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको यह जानकारी जरूर पसंद आई होगी। इससे संबंधित कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट जरूर करें और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमें लाइक, शेयर व Subscribe करना न भूलें। धन्यवाद।